दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं UTI flexi cap fund के बारे में। काफ़ी टाइम से काफ़ी लोग पूछ रहे थे इस फंड के बारे में, तो आज इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि ये फंड कैसी रिटर्न्स दे रहा है, इसकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी कैसी है और ये अपने बेंचमार्क को कितना रेगुलरली बीट कर पा रहा है। तो इन सभी चीज़ों पे डिटेल में इस फंड पे बात करेंगे, तो आइए देख लेते हैं ये वीडियो।
तो दोस्तों अभी तक अगर आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम इस फंड के बारे में डिटेल में बात करते हैं तो ये एक फ्लेक्सी कैप फंड है, यानी कि इस फंड के ऊपर पूरी फ्लेक्सिबिलिटी है कि ये लार्ज, मिड और स्मॉल कैप किसी भी टाइप की कंपनी में कितना भी पैसा invest कर सकता है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अगर इसके बेंचमार्क इंडेक्स की बात करें तो निफ्टी 500 इसका बेंचमार्क इंडेक्स है और अभी इसके पोर्टफोलियो में लगभग 63 कंपनीज मौजूद हैं। वहीं दोस्तों अगर हम इसके लॉन्च डेट की बात करें तो जनवरी 2013 में ये फंड लॉन्च हुआ था। इसके फंड मैनेजर की बात करते हैं तो मिस्टर अजय त्यागी जी इस फंड को मैनेज कर रहे हैं जनवरी 2016 से। तो एक कंसिस्टेंसी यहाँ पर दिखती है अगर हम फंड मैनेजर की बात करते हैं, जो कि एक पॉजिटिव बात होती है किसी भी फंड के लिए। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पर इसके एसेट अंडर मैनेजमेंट पे बात करें तो थोड़ा हायर साइड पे इसका एसेट अंडर मैनेजमेंट दिखता है। 24,000 करोड़ से ज़्यादा का एसेट अंडर मैनेजमेंट यहाँ पर इस कंपनी का हो चुका है। तो ये एक थोड़ा कंसर्न की बात हो सकती है अगर आप नए इन्वेस्टमेंट इसमें करना चाहते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इसकी मार्केट कैप वाइज एलोकेशन पे तो लार्ज कैप कंपनीज में 61% पैसा, मिड कैप कंपनीज में 31% पैसा और स्मॉल कैप कंपनीज में 4% पैसा ये चल लगाकर चल रहा है। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा रिस्की यहाँ पर ये चीज़ हो जाती है इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कि अगर कोई फंड 31% पैसा मिड कैप में लगाकर चल रहा है। हमने और भी फ्लेक्सी कैप फंड का भी रिव्यू किया था, जैसे कि पराग पारिख, पीजीएम इंडिया, ये सभी 70-80% पैसा लार्ज कैप में शिफ्ट कर चुके थे। तो थोड़ा ये फंड जो है ये in comparison to other flexi cap fund ज्यादा रिस्क लेकर चलता है, तो वो चीज का आपको ध्यान रखना है अगर आप इस फंड में invest करने के बारे में सोच रहे हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इसकी एक्सपेंस रेशो की तो एक्सपेंस रेशो भी थोड़ी हायर साइड पे दिखती है, 0.93%। इसको कैटेगरी एवरेज से कंपेयर करेंगे तो लगभग कैटेगरी एवरेज जितनी ही यहाँ पर इसकी एक्सपेंस रेशो है। तो आज के टाइम के हिसाब से थोड़ी एक्सपेंसिव यहाँ पर इसकी एक्सपेंस रेशो दिखती है। वहीं दोस्तों बात करें इसकी एग्जिट लोड पे तो अगर आपने अपना डाला हुआ पैसा एक साल के अंदर निकाल लिया तो 10% पैसे पर आपको कोई एग्जिट लोड नहीं देना होगा। 10% से ज्यादा पैसा अगर आपने अपना एक साल में निकाला तो आपको 1% का एग्जिट लोड यहां पर देना होगा। वहीं अगर आप इसकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी समझें इसकी रिस्क रेशो से तो स्टैंडर्ड डेविएशन 19.54 है, शार्प रेशो 0.92 और टर्नओवर रेशो 10% के आसपास की है।
अगर इसको स्टैंडर्ड डेविएशन को हम कैटेगरी एवरेज से कंपेयर करते हैं तो आप देखेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन, जैसे कि मैंने कई बार आपको बताया है, किसी भी फंड का ये बताते हैं कि एक फंड कितना ज़्यादा वॉलेटाइल है रिटर्न देने के मामले में, और ये जितना कम होता है उतनी स्टेबिलिटी किसी भी फंड की दिखाती है। तो ये फंड थोड़ा ज़्यादा वॉलेटाइल है कैटेगरी एवरेज से अगर आप कंपेयर करते हैं। तो उसका एक रीज़न ये भी है दोस्तों, क्योंकि ये मिड कैप कंपनीज में ज़्यादा पैसा लगा रहा है तो इसलिए थोड़ा वॉलेटाइल ये ज़्यादा है। वहीं शार्प रेशो की बात करें तो शार्प रेशो ये बताता है कि एक फंड कितना ज़्यादा रिस्क एडजस्टेड रिटर्न दे पा रहा है, यानी कि कम रिस्क लेके ज़्यादा रिटर्न। उस मामले में ये फंड यहाँ पर अच्छा दिखता है। शार्प रेशो जितनी ज़्यादा होती है उतनी एक बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न दिखाती है, तो ये चीज़ में ये फंड बेटर करता हुआ दिख रहा है। टर्नओवर रेशो दोस्तों किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना ज़्यादा अपनी सिक्योरिटीज को बाय और सेल कर रहा है, और एक कम टर्नओवर रेशो हमेशा ये दिखाती है कि एक फंड कितना ज़्यादा कन्विक्शन के साथ लॉन्ग टर्म के हिसाब से कंपनीज को पोर्टफोलियो में ऐड कर रहा है। तो टर्नओवर रेशो उसकी काफ़ी अच्छी है, सिर्फ टेन परसेंट की, यानी कि बहुत ज़्यादा चेंजेस ये फंड अपने पोर्टफोलियो में नहीं करता है। अब दोस्तों अगर इसकी सेक्टर वाइज एलोकेशन पे बात करें तो सबसे ज़्यादा पैसा ये फाइनेंशियल सेक्टर में छब्बीस परसेंट के आसपास लगाकर चल रहा है। उसके बाद टेक्नोलॉजी सेक्टर में पंद्रह परसेंट, हेल्थ केयर सेक्टर में तेरह परसेंट और सर्विस और केमिकल सेक्टर में भी अच्छा खासा एलोकेशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो मेजरली इन पांच सेक्टर्स में ये पैसा ज़्यादा लगा रहा है। और थोड़ा यहाँ पर अगर आप देखेंगे हेल्थ केयर सेक्टर में भी तेरह परसेंट के आसपास यहाँ पर पैसा है। वहीं दोस्तों अगर हम इसकी कंपनीज पे यहाँ पर बात करते हैं तो सबसे ज्यादा पैसा इसने बजाज फाइनेंस में यहाँ पर लगाया हुआ है फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास, एल एन टी इन्फोटेक में भी फाइव परसेंट और H D F C bank में फाइव परसेंट के आसपास। उसके अलावा Infosys, Kotak Mahindra bank, I C I C I bank, H D F C जैसी कंपनीज यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो अगर आप इसके टॉप टेन का पोर्टफोलियो देखेंगे तो यहाँ पर मिक्सचर दिखता है, काफी सारी लार्ज कैप कंपनीज है और उसके अलावा मिड कैप कंपनीज भी इसके पोर्टफोलियो में मौजूद है। तो यहाँ पर ये बैंकिंग सेक्टर पे बहुत ज्यादा रिलाई करके चल रहा है, H D F C bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra bank. तो बैंकिंग सेक्टर की गुड क्वालिटी बैंक्स को इसने पोर्टफोलियो में ऐड किया हुआ है। वहीं यहां पर थोड़ा रिस्क ये लेकर चल रहा है क्योंकि आईटी सेक्टर की मिड कैप कंपनीज इसने अपने पोर्टफोलियो में ऐड की हुई है, जैसे कि एल एन टी इन्फोटेक, माइंडट्री। तो यहां पर थोड़ा रिस्क बढ़ जाता है क्योंकि मिड कैप और स्मॉल कैप सेक्टर अगर आप आईटी में देखते हैं थोड़े ओवर प्राइस इस वक्त चल रहे हैं, तो थोड़ा यहां पर रिस्क ये ज्यादा लेकर चल रहा है in comparison to other flexi cap funds. वहीं दोस्तों रिटर्न्स पे यहाँ पर बात करें तो अगर आपने दस हज़ार रुपये इस फंड में आज से पाँच साल पहले लगाए होते तो वो पैसा इसने आपका ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास बना दिया, लगभग सिक्सटीन परसेंट की रिटर्न इसने आपको जनरेट करके दिए। तो पाँच सालों में बहुत अच्छी रिटर्न्स यहाँ पर नहीं दिख रही है।
सिंस इंसेप्शन अगर आप देखते हैं तो 15% के आसपास की रिटर्न है। एक साल में आप देखेंगे तो यहाँ पर 9% के आसपास की रिटर्न है। तो हालांकि पहले ये फंड काफी कंसिस्टेंट हुआ करता था, लेकिन अभी पिछले एक दो सालों में थोड़ी यहाँ पर रिटर्न्स में इसकी गिरावट देखने को मिली है। वहीं एसआईपी इन्वेस्टमेंट पे बात कर लें तो अगर आपने एक हज़ार रुपये पर मंथ से इस फंड में पैसा लगाया होता तो एक साल में उस पैसे पे आपको नेगेटिव रिटर्न मिली है। आपके लगाया हुआ ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर इलेवन थाउजेंड फोर फोर्टी के आसपास हो गया है। पाँच सालों में आप देखते हैं तो लगाए हुए आपके सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ नाइन्टी थ्री थाउजेंड के आसपास हो गए हैं। तीन सालों में भी यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके लगाए हुए thirty six thousand rupees forty nine thousand के आसपास हो गए हैं। तो रिटर्न्स दोस्तों अगर आप एक दो सालों में देखेंगे तो अच्छी नहीं है। एसआईपी में एक साल में नेगेटिव रिटर्न है, क्योंकि ये फंड थोड़ा जो रिस्क है वो ज़्यादा लेकर चल रहा है। लेकिन दोस्तों जैसे कि हम लोग हमेशा बात करते हैं, किसी भी फंड को अगर आपको जज करना है तो उसकी बेंचमार्क से उसकी रिटर्न्स को कंपेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि क्या वो अपने बेंचमार्क इंडेक्स से ज़्यादा रिटर्न रेगुलरली दे पा रहा है या नहीं दे पा रहा है। तो इस फंड की हम बेंचमार्क से रिटर्न्स को कंपेयर अगर करते हैं तो आप यहां पर देखेंगे एक और दो साल में इसने अपने बेंचमार्क इंडेक्स जैसी ही रिटर्न दी है। इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने भी नौ परसेंट की रिटर्न दी है, इस फंड ने भी नौ परसेंट की रिटर्न दी है। दो सालों में भी इसने सेम रिटर्न्स दिए ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास। लेकिन तीन और पांच सालों में अगर आप देखेंगे तो ये अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा है। पांच सालों में इसने सोलह परसेंट के आसपास की रिटर्न दी है और तीन सालों में बीस परसेंट के आसपास की रिटर्न दी है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था शुरू में कि ये फंड पिछले एक दो सालों में अंडर परफॉर्म कर रहा है, जिसका इंपैक्ट इसके ओवरऑल पोर्टफोलियो पे यहां पर देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों बात आती है कि क्या आपको अभी इस फंड में invest करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, अभी मार्केट में इससे बेटर फंड्स मौजूद हैं फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के, जो एक रिस्क कम ले रहे हैं, यानी कि वो लार्ज कैप कंपनीज में ज्यादा पैसा लगा रहे हैं, उनका एसेट अंडर मैनेजमेंट भी कम है और जो एक्सपेंस रेशियो है वो भी काफी लिमिटेड है। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मुझे लगता है कि आपको ऐसे फंड को अभी अवॉइड करके चलना चाहिए। और लेकिन दोस्तों जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलता हूं, किसी भी फंड में invest करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात करें। मेरी तरफ से बस इतना ही दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको हेल्प हुई होगी। इस वीडियो से हेल्प हुई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।